हाई गाइस, एरलाइन इंडास्ट्री में दो बड़ी न्यूज आई हैं, पहली गोफर्स और जेट एर्वेज दोनों एरलाइन अपने एरलाइन कोज यानि जी एट और नाइन डब्ली को खुछ चुकी हैं और ये कोज बेसिकली उनकी यूनिक अइटेंटिटीज होती हैं, इंटरनाशनल एर ट्रांस्पोर्ट असोसियेशन यानि आईटा का कहना है कि एरलाइन को दो डेजिगनेटर कोज के लिए अपरेशनल होना जरूरी है और गोफर्स ने अपनी कमर्शल फ्लाइज में में और Jet Airways ने अपरिल 29 में ही बंद कर दी है, इस सेकेंड न्यूज इस कि ED ने Jet Airways के फाउंडर नरेश गोईल को किनरा पैंक के 538 क्रोर के एक फ्रॉड केस में अरेस्ट कर लिया है, वैसे, डू यू नो कि फिलहाल किस एरलाइन कपनी का मार्केट शेर हाइस्ट है, तेल आस इन आसने किस एरलाइन के एक कर आसे कि एरुड ही आसे हो मर्केट शेर है।